नमस्ते दोस्तों मेरा नाम सार्तक सिंग है मैं साइजानपुर से हूँ उस्तर प्रदेश मैं आज सभी को नीबू पकने के बारे में बताऊंगा फार्म दा जनी लिस्ट यह नीबू है यहाँ पर यह नीबू का पेंड है यह आप सभी को देख रहे होंगे कि नीबू का पेंड लगा हुआ है और इसमें नीबू भी लगे हुए है यह देखे और मैं आज आपको नीबू के बारे में बताऊंगा छोटा पेंड अत्वा संगन जाड़ी दार पोदा है इसकी साकाएं काटे दार पत्तियां छोटी डंठल पतला तथा पत्तिदार होता है फूल की कली छोटी और मामूली यह देखिए मामूली रंगीन यह बिल्कुल सपेद होती है नीबू गोल या अंडाकार होता है यह देखिए यहाँ पर नीबू भी लगे हुए है यह देखिए और हमने टेबल क्राफ्ट रिखिया हुआ है छिलका पतला होता है जो गुदे से भली भात चिपका रहता है यह देखिए यहाँ पर और नीचे देखिए यह टेबल क्राफ्ट भी किया हुआ है पकने पर यह पीले रंका यहाँ हरेपन लिये होता है गुदा पंडुर हरा अमलिये तथा सुगंधित होता है उपर से देखिए कितना ही सुन्दर एवम पौधा लग रहा है कोस रस्युक्त सुन्दर एवम चमकदार होते हैं यह देखिए यहाँ पर कोस सुन्दर और चमकदार भी हैं यह देखिए कुछ प्लांट और पीछे वाली परत देखिए कितनी ही और यहाँ पर कोई भी पेंड अथवा कोस कुछ मात्रा में भरपूर और इसका पीलापन भी अधिक रहता है और बहुत ही रस्युक्त होता है यह देखिए पूरे ही फार्म में मेरे नीवू के ही पेंड लगे हुए हैं यह देखिए यहाँ पर यह आपको पूरा नीवू का ही पेंड नजर आ रहा होगा यह देखिए इस फार्म में देखिए नीवू लगे हुए हैं यह देखिए नीवो का ही फारमय दुसरे तब यह अमरूद का भी यह सामने देखिए अमरूद का पेंट लगा हुआ है